आप सबका स्वागत है manoj kumar das classes में। आज class 10 का जो है trigonometry ratios से कुछ क्वेश्चंस लाए हैं जो कि बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है, सिलेक्टेड क्वेश्चन। चलिए चलते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, if 3 cot A equal to 4, check whether 1 minus tan square A by 1 plus tan square A equal to cos square A minus sin square A, ठीक है, और नॉट। तो पहले ए है ना, तो हम लोग यहाँ ए लिख देते हैं, ठीक है, ए बी सी। देखिए three cot A, three cot A equal to 4, यानी कि कॉट ए इक्वल टू क्या हो जाएगा, फोर बाई थ्री, थ्री नीचे चला आएगा। अब देखिए cot A equal to four by three है ना, तो यानी कि A B by B C हो जाएगा। Therefore A B equal to कितना है, 4, और B C equal to 3। C A निकालना है हम लोग को, ठीक है, C A equal to question mark है। By the Pythagoras theorem C A निकालना है तो C A square equal to क्या होगा, A B square plus B C square. C A square equal to क्या हो जाएगा, ए बी का वैल्यू कितना है, 4 का स्क्वायर प्लस 3 का square, 16 plus 9। C A equal to आ जाएगा रूट अंडर 25, ठीक है। अब इसमें से हम लोग का C A equal to five, five आ गया सी ए। चलिए इसको आगे बढ़ाते हैं। देखिए सी ए 5 आ गया। अब हम लोग को निकालना क्या है, टेन और कॉस और साइन निकालते हैं, ठीक है। तो साइन ए इक्वल टू क्या हो जाएगा, sine A equal to A B C by A C. Sine A और कॉस ए, कॉस ए का वैल्यू निकालते हैं। कॉस ए का वैल्यू कितना है, A B by B C, sorry A B by A C, इसका वैल्यू निकाल लेंगे। कॉस है, उसके बाद टेन ए, टेन ए निकालना है तो टेन ए का निकाल लेते हैं। टेन ए इक्वल टू यहाँ ए सी होगा, tan A equal to B C by A B, B C by A B, सबका वैल्यू पुट करते हैं, ठीक है। जैसे B C by A C, B C by A C यानी कि थ्री बाई फाइव हो गया, सी ए या ए सी हो गया, एक ही चीज़ है। ए बी इक्वल टू कितना है, फोर बाई फाइव, और B C by A B हो गया थ्री बाई फोर।
ठीक है, ये हो गया वैल्यू सब। अब हम लोगों को निकालना क्या है, देखिए अब देखिए क्या निकालना है, एल एच एस पे लिखते हैं पहले, एल एच एस निकालना है। One minus tan square A, one minus tan square A by tan square A, tan square A, इसका वैल्यू निकालते हैं पहले। One minus tan square A, one minus tan square A मतलब थ्री बाई फोर का स्क्वायर, थ्री बाई फोर का स्क्वायर हो गया यहाँ, और बाई थ्री बाई फोर का स्क्वायर, ठीक है। One minus nine by sixteen, और यहाँ आ गया नाइन बाई सिक्सटीन, यहाँ सिक्सटीन होगा, सिक्सटीन माइनस नाइन और नाइन बाई सिक्सटीन, ये सिक्सटीन सिक्सटीन कैंसिल हो जाएगा, सिक्सटीन नाइन घटेगा तो कितना बचेगा, नाइन सिक्सटीन सेवन हो गया, सेवन बाई नाइन, ये हो गया एल एच एस। अब आर एच एस निकालेंगे तो एल एच एस कितना है, सेवन बाई नाइन, ठीक है। अब आर एच एस निकालते हैं। अब देखिए आर एच एस निकाल रहे हैं, R H S equal to क्या है, cos square A minus sine square A, value रखते हैं, कॉस का है फोर बाई फाइव का स्क्वायर हो जाएगा ये, और माइनस थ्री बाई फाइव का स्क्वायर हो गया ये, फोर फोर जा सिक्सटीन बाई ट्वेंटी फाइव और minus nine by twenty five, LCM आ गया twenty five, sixteen minus nine, sixteen minus nine, seven by twenty five. अब देखिए यहाँ पर ही आ गया सेवन बाई ट्वेंटी फाइव, यानी कि L H S equal to R H S नहीं है, therefore L H S not equal to R H S. Question पूछा था आपसे कि क्या ये इक्वल है, तो नो, नॉट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। If tan theta equal to a by b, prove that a sin theta minus b cos theta by a sin theta plus b cos theta equal to a square minus b square by a square plus b square, ठीक है। Tan theta equal to क्या दिया हुआ है, a by b, ये यहाँ a हो जाएगा, b यहाँ हो जाएगा, देयरफॉर क्या हो जाएगा यहाँ b c equal to a, यहाँ भी लिख सकते हैं आप b c by a b, b c equal to a हो गया और a b equal to b हो गया, a c equal to question mark है, ठीक है। By the Pythagoras theorem, by the पाइथागोरस थ्योरम। देखिए जब ये दोनों दिया हुआ तो इसको निकालना है तो सी ए स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, C A square equal to A B square plus B C square. जब हम लोग को इसका, इसका वैल्यू निकालना रहता है एच का, तो पी और बी को ऐड करते हैं, ठीक है, पी इसका स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर। लेकिन जब हम लोग इसका निकालना रहेगा, मान लीजिए पी का निकालना है, तो एच का स्क्वायर में बी का स्क्वायर घटा देंगे, ठीक है, माइनस कर, कर देंगे। चलिए C A square equal to B square plus A square, C equal to क्या लिख सकते हैं हम लोग, A square plus B square root में चढ़ जाएगा, ठीक है। ये आ गया सी ए का वैल्यू या ए सी जो भी हो, ठीक है। चलिए इसको आगे बढ़ाते हैं। अब देखिए इसमें साइन कॉस का वैल्यू निकालना, ठीक है, साइन और कॉस का, ठीक है, तो साइन थीटा और कॉस थीटा निकाल लेते हैं। साइन थीटा इक्वल टू हो जाएगा B C by A C और कॉस थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा, A B by A C. B C का बाई ए सी यानी कि A by root under A square plus B square और इसका हो जाएगा B by A square plus B square under root, ठीक है, हो गया ये। अभी हम लोग इसको लिख लेते हैं पहले, therefore sin theta a sin theta minus b cos theta by a sin theta plus b cos theta equal to क्या हो जाएगा, a square minus b square by a square plus b square. Value put करते हैं, आप चाहेंगे तो L H S R H S करके बना सकते हैं, ठीक है। तो ये वैल्यू आ जाएगा, क्या है, ए साइन थीटा का वैल्यू कितना है, A by A square plus B square, ठीक है, माइनस बी कॉस थीटा, मतलब बी कॉस थीटा का मतलब B by A square plus B square, ठीक है। बाई यहाँ सेम होगा, खाली यहाँ प्लस का साइन है, तो देख के लिख लेते हैं, यहाँ प्लस होगा।
क्या आएगा, A square by A square plus B square root under और minus B square by A square plus B square root under, ये हो गया। अब देखिए इसमें एलसीएम ले लेंगे, वीडियो पॉज करके आप लिखते चलिए साथ में, ठीक है। अब देखिए A square plus B square root under by यहाँ क्या हो जाएगा, A square minus B square हो जाएगा यहाँ, और यहाँ भी वही होगा A square plus B square. अगर हम लोग एलसीएम ले लेते हैं तो यहाँ A square plus B square ऊपर में होगा, ये ए कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, A square minus B square by A square plus B square. अब देखिए A square minus B square ऊपर में आ गया और नीचे में A square plus B square, इधर भी सेम है, यानी कि L H S equal to R H S हम लोग आ चुका है, for L H S equal to R H S proved. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। If cos theta equal to twelve by thirteen, so so that sin theta into one minus tan theta equal to thirty five by one fifty six. क्या दिया हुआ है, cos theta, cos theta equal to कितना दिया, twelve by thirteen, twelve by thirteen, यानी कि यहाँ क्या हो जाएगा, A B by A C, A B equal to कितना हो गया twelve, A C equal to thirteen, और बी सी का वैल्यू निकालना है, ठीक है, B C, B C equal to question mark हो गया, by the Pythagoras theorem B C square equal to क्या हो जाएगा, A C square minus A B square.
ए सी का वैल्यू कितना है, थर्टीन का स्क्वायर हो गया यहाँ, यहाँ ट्वेल्व का square, one sixty nine minus one forty four, B C equal to क्या हो जाएगा, root under twenty five, B C equal to five आ गया, ठीक है, बी सी इक्वल टू फाइव आ गया। अब आगे हम लोग बनाते हैं। अब देखिए पहले साइन थीटा और टेन थीटा का वैल्यू निकाल लेते हैं, ठीक है। साइन थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा, बी सी बाई ए सी, यानी कि बी सी का वैल्यू फाइव बाई ए सी का वैल्यू कितना है थर्टीन, और टेन थीटा का वैल्यू कितना हो जाएगा, tan theta equal to B C by A B, यानी कि बी सी का वैल्यू कितना है five by twelve, A B का ट्वेल्व, ठीक है। अभी क्वेश्चन को लिख लेते हैं हम लोग। Therefore sine theta into one minus tan theta L H S equal to, ठीक है, sine theta minus sorry sine theta into one minus tan theta, value रखते हैं। साइन थीटा का क्या है five by thirteen into one minus five by twelve, देखिए thirty five by one fifty six आना चाहिए ना, फाइव बाई थर्टीन ट्वेल्व हो गया, यहाँ twelve minus five direct multiply होगा, यहाँ फाइव बाई थर्टीन इंटू यहाँ क्या होगा सेवन बाई ट्वेल्व, फाइव को सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे थर्टी फाइव आएगा, और थर्टीन को ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन फिफ्टी सिक्स आ जाएगा, equal to R S S हो गया, प्रूव्ड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन को देखिए, sec theta equal to five by four, find the value of sine theta minus two cos theta by tan theta minus cot theta. Sec theta equal to क्या दिया हुआ है five by four, sec theta equal to five by four, यानी कि फाइव यहाँ फोर यहाँ होगा, क्योंकि एच बाई बी होता है ना, तो हो जाएगा सी ए या A C, A C by A B हो गया ये, फोर ए सी क्या हो गया फाइव और ए बी क्या हो गया फोर। हम लोगों को निकालना क्या है बी सी, ठीक है। अब देखिए by the Pythagoras theorem B C square equal to A C square minus A B square, ए सी का क्या है, फाइव का स्क्वायर हो गया और ए बी का कितना है, फोर का square, twenty five minus sixteen, B C equal to हो जाएगा नाइन रूट अंडर, ठीक है। बी सी इक्वल टू क्या हो जाएगा, थ्री, बी सी का वैल्यू आ गया थ्री। बाकी हम लोग इसको निकालते हैं। अब देखिए साइन थीटा, कॉस थीटा और टेन थीटा और कॉट थीटा हम लोग को निकालना, ठीक है। तो साइन थीटा इक्वल टू क्या होगा, बी सी बाय ए सी, यानी कि पहले रख देंगे बाद में, कॉस थीटा निकाल लेते हैं एक साथ में, कॉस थीटा और टेन थीटा और कॉट थीटा सबका वैल्यू निकालना, ठीक है। पहले अगर हम लोग वैल्यू निकाल लेंगे तो इजीली हम लोग रख देंगे, पुट कर देंगे इसमें, तो फिर इजीली हम लोग आंसर तक पहुंच जाएंगे, ठीक है। तो साइन थीटा का है हो गया B C by A C, B C का वैल्यू रखते हैं, बी सी के हो गया थ्री बाई ए सी का वैल्यू है फाइव, ठीक है। कॉस थीटा हो जाएगा A B by A C, A B by A C यानी कि ए बी का वैल्यू कितना है, फोर बाई फाइव, ठीक है। Tan theta equal to B C by A B, B C by A B यानी कि इसका आ गया, बी सी का वैल्यू है थ्री बाई फोर, ठीक है। और कॉट थीटा का साइन कॉस टेन कॉसेक से कॉट, कॉट का होगा A B by B C, A B by B C. Formula अच्छा से याद कर लीजिएगा तो अच्छा होगा। ए बी का वैल्यू कितना है फोर और बी सी थ्री। अब हम लोग का वैल्यू रख लेते हैं इसमें, क्या रख, क्या निकालना है, sine theta, sine theta minus two cos theta by tan theta, ये पूरा होल में है, ठीक है। इसमें ये, ये एक साथ में है और ये एक साथ में, ठीक है। Tan theta minus cot theta value रखते हैं। साइन थीटा का क्या था, three by five, three by five minus two into cos theta का वैल्यू रखते हैं four by five, four by five. Tan theta का क्या है वैल्यू, थ्री बाई फोर और माइनस कॉट थीटा का आ जाएगा four by three, four by three, three by five minus eight by five. और यहाँ क्या हो जाएगा, एलसीएम ट्वेल्व ले लेते हैं, फोर थ्री ट्वेल्व, थ्री थ्री नाइन होगा, माइनस थ्री फोर जे ट्वेल्व, फोर फोर जे सिक्सटीन, यहाँ आ गया। यहाँ क्या होगा, फाइव आएगा, three minus eight, three minus eight, ठीक है। और ऊपर में और नीचे में हो गया नाइन माइनस सिक्सटीन क्या हो गया, सेवन। ऊपर में आ गया five minus five by five, और सेवन बाई ट्वेल्व यहाँ माइनस होगा, ठीक है, यहाँ भी माइनस, तो माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा और फाइव फाइव कैंसिल हो जाएगा, तो वन बाई और ये टू पर ट्वेल्व पर बाई सेवन नीचे चला जाएगा, twelve by seven, twelve by seven हो गया इसका आंसर। इसी के साथ आज का क्लास यहीं समाप्त होता है। तो ऐसे ही क्लासेस के लिए बने रहें, चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.